अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। और इस वीलाग के अंदर मेरा रिव्यू जो है वो एक Qarshi की प्रोडक्ट के ऊपर है और उस प्रोडक्ट का नाम है Asphaton। Asphaton जो है ये टेबलेट है और Asphaton टेबलेट जो है वो erectile dysfunction और Premature Ejaculation के तौर पर यकसानियत के हिसाब से जो है वो अच्छा सा रिजल्ट्स देती है। अगर सूरत इंसाल की कैफियत है, आपका इंजाल जो है वो फिलपोर हो जाता है, आप अज़दवाजी ज़िंदगी से बिल्कुल भी सेटिस्फाई नहीं हो रहे और आप ये समझ रहे हैं कि मेरे रिश्ते के अंदर, अज़दवाजी रिश्ते के अंदर दरारें पड़ रही हैं, क्यों कि आप जो हैं वो ज़्यादा हसासियत के शिकार हैं, सूरत इंजाल में आप सफ़र कर रहे हैं, तो ऐसी कंडीशन के लिए Asphaton टेबलेट बड़ी अहमियत की हामिल है। साथ साथ में ये Asphaton जो है वो अगर आपके अंदर इरेक्शन के प्रॉब्लम्स या इश्यूज़ क्रिएट हो रहे हैं, एजिंग फैक्टर की वजह से, डायबिटीज़ की वजह से, हाई ब्लड प्रेशर की वजह से, एंटी डिप्रेशन ड्रग्स की वजह से, depression होने की वजह से जो है वो आपका सेक्स जो है वो काफ़ी हद तक कम हो गया है, तो अगर आप जो हैं वो अपने जिनसियाती अमल को बरकरार रखना चाहते हैं और अपने सेक्स को बढ़ाना चाहते हैं तो उस कंडीशन में Asphaton Qarshi की जो टेबलेट है ये बड़ी इम्पॉर्टेंट और अहमियत की हामिल है। ये एक हर्बल रेमेडी है स्पर्मेटोरिया। अगर जो कतरे आ रहे हैं और स्पर्म्स की क्वांटिटी जो है वो अगर आपकी मनी के अंदर कम है, बार बार कतरे आ रहे हैं, आपके कपड़े जो हैं वो ख़राब हो रहे हैं, पेशाब के कतरे आ रहे हैं, बार बार पेशाब आ रहा है, रात के टाइम पर रोज़ाना एहतलाम होता है, तो ऐसी कंडीशन के अंदर जो है वो Asphaton टेबलेट का जो है वो बड़ा अहम रोल है। ये जो है वो सेंसिटिविटी को नॉर्मलाइज करती है और सेक्सुअल आर्गन्स को जो है वो हेल्दी बनाने में इस टेबलेट का बहुत ज़्यादा हद तक अहम रोल है। ये मेल सेक्सुअल जो भी डिसऑर्डर्स होते हैं, जिस तरह के प्रॉपर आपका orgasm नहीं होता, ठीक तरह से इंसाल नहीं होता, इंसाल के अंदर डिफ़िकल्टी होती है, दर्द होता है, इंसाल के बाद जो है वो दर्द होता है प्यूबिक एरिया के अंदर, या आपको जो डिज़ायर है सेक्स की वो नहीं हो रही, तो ऐसी सब कंडीशंस के अंदर जो है वो इसका अहम रोल है। तो Asphaton जो है ये एक ऐसी चीज़ है जो डायरेक्टली जाकर आपकी इन्फ्लेमेशन को रोकती है। पीनस में कहीं भी अगर इन्फ्लेमेशन होती है, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन की वजह से इन्फ्लेमेशन होती है, ज़्यादा मैस्टरबेशन करने की वजह से इन्फ्लेमेशन होती है, तो उस इन्फ्लेमेशन की वजह से आपको बार बार कतरे आते हैं, या आपका जो प्रोस्टेट ग्लैंड है वो वीक पड़ जाता है, या फोर्टी ईयर्स से अब वो जब मर्द जो है वो बढ़ता है तो उसके प्रोस्टेट की साइज़ में इजाफ़ा होता है। साइज़ में जैसे जैसे प्रोस्टेट की साइज़ के अंदर इजाफ़ा होता चला जाएगा तो आप ये समझ लें कि आपके प्रोस्टेट के अंदर जो है वो वीकनेस पैदा हो रही है। तो जो वीकनेस पैदा होती है तो उस वीकनेस की वजह से आपके यूरिन के जो ड्रॉप्स हैं वो निकलते हैं, आपके प्रीकम के ड्रॉप्स जो हैं वो बार बार आते हैं, सेमिनल डिस्चार्ज वगैरह होता है, एक फ्लूइड या लिक्विड जो है वो खारिज होता रहता है। तो इसी सब कंडीशंस को ये एस्पार्टन टेबलेट जो है ये कंट्रोल करती है। ये स्पेसिफिक एक रेमेडी है, जिस तरह मैंने पहले भी बताया कि स्पर्मेटोरिया या जो नॉक्टर्नल एमिशन वगैरह है, ऐसे लोगों के लिए भी बड़ी अहमियत की हामिल है जो लोग रात के टाइम पर बार बार यूरिन पास करते हैं और ये जो हसासियत होती है आपके पीनस की उसको काफ़ी हद तक नॉर्मल बनाने में अपना अहम रोल प्ले करती है। तो सवाल ये होता है कि इसका डोज, तो इसका डोज जो है वो दो गोलियां सुबह, दोपहर और शाम, दिन में तीन बार आपको इस्तेमाल करनी होती हैं और पानी के साथ ही ये गोलियां जो है ना आपको यूज़ करनी होती हैं। अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो आप मेरे इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। अस्सलाम वालेकुम।